Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello दोस्तों, मैं NTR Sharma आप सबका NTR Maths के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज हम लोग प्रश्नावली 3.6 का क्वेश्चन नंबर दो से स्टार्ट करेंगे और इसके पहले वीडियो लेक्चर में मैंने वन नंबर स्टार्ट कर दिया था, जिसमें वन का वन से सिक्स तक कंप्लीट हो चुका था। तो चलिए आज का क्लास हम लोग शुरू करते हैं। इस क्वेश्चन में कहा है हमसे कि निम्न समस्याओं को रैखिक समीकरण युग्म के रूप में व्यक्त कीजिए और फिर उनके हल को हमें ज्ञात करना है। तो पहले जो आपको ये दे रखा है प्रॉब्लम, पहले इसको समझते हैं और इसको इक्वेशन के रूप में हम लोग तैयार करते हैं। इसमें कहा है क्वेश्चन में, कोई रितु नाम की लड़की है, धारा के अनुकूल, यानी धारा क्या होता है आपका, जब नाव चलता है तो पानी के ऊपर और पानी का जो लहर होता है जिस डायरेक्शन में, उसी को हम लोग बोलते हैं धारा। तो धारा के अनुकूल कहने का मतलब ये हो गया कि अगर ये आपका नदी है, ठीक है, और नदी के जो पानी का लहर है वो आपका इस डायरेक्शन में है और इस पर जो नाव चल रही है, ठीक है, इस पर जो आपका नाव चल रही है ये भी किस डायरेक्शन में, इसी डायरेक्शन में है। तो इसको क्या बोलेंगे कि नाव जो चल रही है धारा के अनुकूल चल रही है, यानी धारा की दिशा में ही नाव का भी बहाव है। तो इसमें क्या करता है कि दो घंटे में वो 20 किलोमीटर की दूरी तय करती है। तो सबसे पहले समझिए यहाँ पे कि अगर मैं मानूँ यहाँ पे कि नाव की चाल होगी कुछ, नाव का कुछ अपना स्पीड होगा, उसे मैं मान लेता हूँ कि एक किलोमीटर पर आवर का स्पीड है और धारा का भी कुछ स्पीड होगा अपना, धारा अपना लहर के साथ आगे बढ़ती जा रही है, तो धारा का क्या चाल होगा, ये होगा आपका वाई किलोमीटर पर आवर का स्पीड होगा। तो यहाँ पे लिखते हैं हम लोग, ये आपका एक्स किलोमीटर पर आवर है और ये आपका वाई किलोमीटर पर आवर है, किस स्पीड से आगे की तरफ बढ़ रही है। तो सापेक्ष चाल क्या होगा, सापेक्ष चाल मतलब कि जब एक ही दिशा में हो, सापेक्ष चाल यानी कि अनुकूल हो तब, धारा के अनुकूल हो तो क्या होगा, ये आपका एक्स और वाई साथ में ऐड हो जाएगा, क्योंकि एक ही दिशा में दोनों जा रहा है तो एक्स और वाई क्या होगा, ऐड हो जाएगा। और जब सापेक्ष चाल जब प्रतिकूल हो यानी कि विपरीत दिशा में चल रहा हो, सापेक्ष चाल जब विपरीत दिशा में हो, धारा के विपरीत दिशा में, that means ये आपका धारा है और इस पे ये नाव चल रहा है, तो धारा की दिशा यही रहेगी, लेकिन नाव की दिशा क्या हो, जस्ट इसके अपोजिट हो, ठीक है, तो ये आपका क्या कहलाएगा, प्रतिकूल कहलाएगा। या फिर यूँ समझो कि नाव की दिशा इस तरफ हो और धारा की दिशा क्या हो, अपोजिट डायरेक्शन में हो, तो किसी भी केस में अगर अपोजिट डायरेक्शन है तो आपका क्या कहलाएगा, प्रतिकूल कहलाएगा, ठीक है। तो प्रतिकूल में क्या होता है कि जो नाव का स्पीड है वो आपका धारा की स्पीड उसमें क्या करते हैं हम लोग, घटा लेते हैं। तो नाव का स्पीड क्या हम लोग माने हैं, एक्स किलोमीटर पर आवर, तो यहाँ पे एक्स और धारा की स्पीड वाई किलोमीटर पर आवर, इसमें हम लोग वाई घटा लेंगे, तो ये आपका हो गया वाई किलोमीटर पर आवर और ये प्लस का x plus Y kilometre per hour, ये दोनों हुआ सापेक्ष चाल। अब हमें बात करनी है यहाँ पे कि दो घंटे में 20 किलोमीटर दूरी तय करती है। तो आप जानते हो कि चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर होता है दूरी बटे समय।
चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटे समय। तो यहाँ पे देखते हैं कि चाल बराबर होता है आपका दूरी डिवाइड बाई समय। तो चाल अगर मैं सापेक्ष लेके चलूँ तो चाल क्या है आपका x plus Y. First के लिए लेता हूँ कि जब एक ही दिशा में जा रहा होगा तो x plus Y ये चाल हुआ। तो जब एक दिशा में जा रहा है तो दूरी क्या थी? तो दूरी उस टाइम की थी आपका 20 किलोमीटर की दूरी दो घंटे में तय करती है। ठीक है, 20 किलोमीटर की दूरी दो घंटे में तय करती है। तो दूरी हो जाएगा आपका 20 किलोमीटर और समय हो जाएगा आपका दो घंटे। इसे इम्प्लाइज कीजिएगा तो ये आपका x plus y equal to ten आएगा। इसे आप मान लो समीकरण वन। सेकेंड इक्वेशन की बात करें तो सेकेंड इक्वेशन में आपको बोल रखा है कि जब विपरीत दिशा में हो तो जब विपरीत दिशा में होता है तो चाल क्या होता है? चाल आपका होता है x minus Y kilometre per hour. और उस समय दूरी कितना तय करेगा? दूरी इसमें दे रखा है कि दो घंटे में चार किलोमीटर की दूरी तय करती है। दो घंटे में कितने किलोमीटर की दूरी? तो ये आपका चार घंटे की, दो घंटे में चार किलोमीटर की दूरी तय करती है। That means आपका दूरी जो होगा इस समय हो जाएगा आपका चार, दूरी हो जाएगा आपका चार और समय कितना होगा? दो घंटे ही। इसको कैंसिल आउट कीजिएगा यानी दो। तो x minus y equal to कितना आ गया? दो। इसे आप मान लो इक्वेशन नंबर सेकेंड। अब इक्वेशन फ़र्स्ट और सेकेंड को यहाँ पर हम लिख देते हैं यहाँ पे। तो आपका लिख सकते हैं यहाँ पर x plus y equal to ten, equation one को मैंने यहाँ पे लिख दिया, ये वाला इक्वेशन यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे देखिए कि जोड़ने पर जोड़ने पर क्या होगा, ये आपका y से y cancel out हो जाएगा और x और x क्या होगा, ये आपका टू एक्स, दो और दस बारह, दो से बारह कैंसिल होगा सिक्स टाइम में, तो x का मान क्या आ गया सिक्स। अब x का मान जो सिक्स आया इसे हम लोग समीकरण वन में फिट कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए समीकरण एक से, समीकरण एक से, तो x का मान सिक्स आया तो यहाँ पे आप सिक्स पुट कर दीजिए, आप प्लस का y का y इक्वल टू टेन, तो ये आपका हो जाएगा y equal to ten minus six, that means ये आपका फोर। तो y का मान क्या आ गया, y का मान आ गया आपका फोर। तो x को हम लोग क्या माने थे, x को माने थे हम लोग यहाँ पे, x का मान सिक्स है, y का मान फोर है, तो x को हम लोग माने थे नाव की चाल, x को क्या माने थे, नाव की चाल, और हमें नाव की चाल क्या आ गई, x का मान सिक्स आ गया। इसका मतलब ये हुआ कि नाव की चाल कितना हो गया, ये सिक्स किलोमीटर पर आवर है। और y को माने थे धारा की चाल, तो y का मान क्या आ गया, फोर किलोमीटर पर आवर। तो यही आपका आंसर आया। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपका कि दो महिलाएँ एवं पाँच पुरुष एक कसीदे के काम को साथ साथ चार दिन में पूरा कर सकते हैं, जबकि तीन महिलाएँ एवं छह पुरुष इसको तीन दिन में पूरा कर सकते हैं। ज्ञात कीजिए कि इसी कार्य को करने में एक अकेली महिला कितना समय लेगी और पुनः इसी कार्य को करने में एक अकेला पुरुष कितना समय लेगा।
यहाँ पे आप मान लीजिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कि अगर कोई व्यक्ति एक्स दिन में, यहाँ क्या करते हैं हम लोग कि एक्स दिन में, एक्स दिन में जो है दो महिलाएँ, यानी कि दो महिलाएँ काम को खत्म कर लेती है तो एक दिन में काम कितना खत्म होगा? तो एक दिन में काम जो होगा खत्म आपका दो बटे एक्स, ठीक है? तो यहाँ पर जो आपका दो बटे एक्स आ गया। उसी प्रकार यहाँ पे समझिए कि जब पाँच पुरुष, यानी कि मान लेते हैं यहाँ पे कि पुरुष के लिए क्या है, वो अपना वाई दिन ले रहा था काम खत्म करने के लिए तो वाई दिन में पाँच पुरुष जो मिलके काम को खत्म कर लेते हैं, पाँच पुरुष। तो वाई दिन में पाँच पुरुष जब काम को खत्म करते हैं तो एक दिन में वही पुरुष कितना काम को खत्म करेंगे एक दिन में? तो क्या करेंगे हम लोग कि पाँच बटे ये आपका वाई आ गया, ठीक है। अब चलिए एक और स्टेप यहाँ पे करना है कि अगर दोनों साथ साथ मिलते हैं तो चार दिन में आपका टोटली काम क्या होता है, फिनिश हो जाता है। तो अगर समझो ये कि कोई काम जो आपका काम दोनों से करवा रहा था, तो ये काम जो है आपका चार दिन में खत्म होता है, ठीक है। तो एक दिन में कितना काम खत्म होगा, तो एक दिन में जो काम खत्म होगा वो आपका चार का एक भाग खत्म होगा, ठीक है। कि एक दिन में एक बटा चार भाग, फिर से एक बटा चार भाग, फिर से एक बटा चार भाग, फिर से एक बटा चार भाग, उस टाइम में क्या होगा, चार दिन में टोटली काम खत्म। तो एक दिन में कितना काम खत्म होगा, एक बटे चार। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें कहा है कि जब दो महिलाएँ मिलती हैं और पाँच पुरुष, तो दो महिलाओं का काम एक दिन का कितना हुआ, ये हुआ आपका दो बटे एक्स। तो यहाँ पे लिख दीजिए आप कि दो बटे एक्स हुआ एक दिन का काम महिलाओं के द्वारा। उसी प्रकार पाँच पुरुष जब मिलते हैं तो जब पाँच पुरुष मिलेंगे तो एक दिन का काम क्या होगा, पाँच बटे वाई हो जाएगा पुरुष के लिए। और इन दोनों का काम मिलके एक दिन का काम कितना होता है, तो टोटली चार दिन में काम खत्म हो रहा था, तो चार दिन का एक दिन कितना होगा, एक बटे चार। तो जब दोनों मिलेंगे, एक दिन ये करेगा, एक दिन ये करेगा, तो टोटल काम का एक बटे चार ही खत्म कर पाएगा। और आप इसे मान लो इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। और इसी प्रकार सेकेंड स्टेटमेंट के लिए हम लोग ऐसे कुछ करेंगे। तो सेकेंड स्टेटमेंट में क्या कहा है कि तीन महिलाएँ, तो तीन महिलाएँ के लिए हम क्या करते हैं कि तीन महिलाएँ होंगी और ये भी आपका एक दिन में काम खत्म करती होंगी, तो एक दिन में कितना होगा, तीन बटे एक्स। और उसके बाद है सिक्स पुरुष, तो सिक्स पुरुष के लिए क्या होगा, सिक्स पुरुष वाई दिन में, तो एक दिन में कितना, सिक्स बटे वाई। अब कितने दोनों मिलकर कितना काम करती हैं, दोनों मिलकर तीन दिन में काम खत्म कर लेती है। तो जब तीन दिन में काम खत्म होता है तो एक दिन में कितना काम खत्म होगा, तो एक बटे तीन, और इसे हम मान लेंगे इक्वेशन नंबर दो। अब इक्वेशन वन और दो को, वन और टू को सॉल्व करेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। तो हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, ये जो आपको दे रखा है यहाँ पे दो और तीन, पाँच और सिक्स, तीन दोनों में से किसी एक वेरिएबल को क्या करते हैं हम लोग इक्वल कर लेते हैं। तो कोशिश करेंगे यहाँ पे दो और तीन को इक्वल करने की। तो दो और तीन का एलसीएम लीजिए, कितना होगा दो और तीन का एलसीएम, सिक्स होगा। तो सिक्स लाने के लिए यहाँ पे कितना से गुना कीजिएगा आप, तो तीन से। इसमें क्या करना पड़ेगा, तीन से मल्टीप्लाई, जबकि इसमें सेकेंड इक्वेशन में आपको दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जब तीन से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो यहाँ पे आपका आएगा ये six divide by x plus में ये आपका तीन पचे पंद्रह, पंद्रह बटे वाई, और यहाँ पे आपका आएगा तीन बटे चार।
और सेकेंड इक्वेशन में क्या चेंजिंग होगा, ये आपका होगा तीन दूनी छः, छः बटे एक्स फिर से प्लस छः दूनी बारह, बारह बटे वाई इक्वल टू ये आपका दो बटे तीन, ठीक है। अब इसे हम लोग कैलकुलेट करते हैं और आपका आंसर आ जाएगा। जब यहाँ पे कैलकुलेट कीजिएगा तो फर्स्ट वेरिएबल आपका क्या है, इक्वल इक्वल है, यानी कि आप लिख सकते हो यहाँ पे घटाने पर साइन भी आपका क्या है, सेम है। तो जब घटाइएगा तो आपका सिक्स एक्स से सिक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, ये माइनस साइन, ये भी माइनस साइन और ये भी माइनस साइन। यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करना होगा आपको, तो पंद्रह बटे वाई और ये माइनस हो जाएगा बारह बटे वाई इक्वल टू तीन बटे चार माइनस का दो बटे तीन। यहाँ पे एलसीएम लीजिएगा, ये आपका आएगा वाई पंद्रह माइनस का बारह इक्वल टू तीन और चार का एलसीएम क्या होता है, ये भी आपका बारह ही होता है। यहाँ पर होगा आपका तीन तिहाई नौ और ये आपका होगा चार दूनी आठ। इसको इम्प्लाइज कीजिएगा तो पंद्रह में से बारह गया, ये आपका तीन बटा में वाई इक्वल टू ये आपका नौ में से आठ किया एक बटे बारह। जब y का मान निकालिएगा क्रॉस गुना के द्वारा तो y का मान आएगा आपका छत्तीस, यानी y कितना दिन में काम खत्म करेगा, छत्तीस। अब y का वैल्यू जब समीकरण वन में पुट करते हैं हम लोग तो आपका x का निकल जाएगा। तो समीकरण वन आपका यहाँ पे है, हम लोग यहाँ पे वैल्यू पुट करते हैं y का। तो समीकरण वन को मैं लिख देता हूँ पहले, ये आपका यहाँ पे समीकरण एक से, समीकरण एक में क्या है आपका, ये आपका दो बटे एक्स प्लस में पाँच बटे वाई इक्वल टू एक बटे चार। और हमें y का मान क्या आया, हमें y का मान आया थर्टी सिक्स। ये आपका दो बटे एक्स प्लस पाँच बटे थर्टी सिक्स इक्वल टू एक बटे चार। ये आपका दो बटे एक्स का एक्स ही रहेगा, ये आपका एक बटे चार, ये पाँच बटे छत्तीस जो है माइनस के बाद इधर जाएगा, माइनस का पाँच बटे छत्तीस हो जाएगा। चार और छत्तीस का एलसीएम लीजिए, चार और छत्तीस का एलसीएम क्या आएगा, ये आपका दो बटे एक्स एज it is रहेगा। चार और छत्तीस का एलसीएम होगा छत्तीस, ये आपका नाइन ऊपर गया और ये माइनस का ये आपका हो जाएगा छत नौ, नौ चौका छत्तीस, नौ गया, ये आपका यहाँ पे पाँच का पाँच। That means ये आपका दो बटे एक्स, दो बटे एक्स इक्वल टू नौ में से ये आपका पाँच गया, क्या बचेगा आपके पास, ये चार बचा, चार बटे छत्तीस, ठीक है। ये आपका चार से कैंसिल आउट हो जाएगा, नौ चौका छत्तीस नाइन टाइम्स में। That means x का जब मान निकालिएगा ऊपर एक रहेगा तो क्रॉस गुना के बाद एक्स यहाँ पे चला जाएगा और ये दोनों नौ दूनी अठारह आ जाएगा, यानी एक्स जो है आपका अठारह आया और वाई जो है आपका आया छत्तीस। अब यहाँ पे देखते हैं हम लोग कि एक्स क्या चीज़ माने थे, एक्स माने थे हम लोग कि एक्स दिन में काम करती है महिलाएं। तो हमसे क्या पूछा है आपसे क्वेश्चन कि इसी कार्य को करने में एक पुरुष के द्वारा और एक महिला के द्वारा, अकेली महिला। तो यहाँ पे देखिए कि जब एक्स जो आया आपका अठारह दिन, यानी कि महिलाएँ जो है अकेली अठारह दिन में काम कर लेगी, जबकि पुरुष जो है आपका अकेले छत्तीस दिन में काम कंप्लीट कर लेगा। और यही इस क्वेश्चन का आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि रूही 300 किलोमीटर की दूरी पर स्थित अपने घर जाने के लिए कुछ दूरी रेलगाड़ी द्वारा, कुछ रेलगाड़ी द्वारा तथा कुछ दूरी जो है आपका बस के द्वारा तय करती है। यदि 60 किलोमीटर रेलगाड़ी से तथा शेष जो है आपका बस से तय करती है तो उसे कितना समय लगता है? चार घंटे का समय लगता है। यदि वह 100 किलोमीटर रेलगाड़ी से तथा शेष जो है आपका बस से तय करता है तो उसे 10 मिनट और अधिक लगते हैं, यानी पहले लगते थे चार घंटे, अब 10 मिनट और अधिक का मतलब कि चार घंटे चार घंटे 10 मिनट अब समय लगता है, ठीक है। तो रेलगाड़ी एवं बस के द्वारा जो चाल है उसका, उसको चाल को हमें बताना है कि कितना चाल है उसका, ठीक है। समझते इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पे हम लोग मानते हैं क्या कि रेलगाड़ी की कुछ चाल होगी और कुछ चाल क्या होगी बस की। तो रेलगाड़ी का चाल क्या मानते हैं हम लोग, यहाँ पे एक्स मान लेते हैं। तो रेल गाड़ी का स्पीड यानी कि चाल, ये मान लेते हैं हम लोग कि एक्स किलोमीटर पर आवर है और कुछ स्पीड बस की भी होगी, तो बस का चाल, बस का चाल मान लेते हैं हम लोग वाई किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो अब यहाँ पे समझते हैं कि ए आपका पॉइंट जो है आपका ए, यहाँ से वो चलना प्रारंभ किया होगा और पॉइंट बी पे गया होगा। तो फर्स्ट कंडीशन में क्या है कि यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो आपको बोला है कि इसमें 300 किलोमीटर दे रखा है। तो फर्स्ट कंडीशन में ये है कि यहाँ से पहले क्या किया है कि ये रेलगाड़ी से चलना स्टार्ट किया है, यानी रेलगाड़ी से ये चलना यहाँ पे स्टार्ट किया है। और रेलगाड़ी से जब चलना स्टार्ट किया है तो इसने दूरी कितना तय किया है, 60 किलोमीटर का दूरी रेलगाड़ी के द्वारा। तो यहाँ से क्या किया, 60 किलोमीटर का डिस्टेंस रेलगाड़ी से तय करके यहाँ पे आ गया होगा। और शेष क्या है, बस से। तो जब 300 किलोमीटर की दूरी 60 किलोमीटर में दूरी तय कर चुका है रेल से, तो बाकी कितना बचा होगा, बाकी बचा होगा जरूर 240 किलोमीटर, क्योंकि टोटल दूरी कितना है जाना ए से बी तक का 300 किलोमीटर है। तो ये जो दूरी है इसने क्या चीज़ से तय किया होगा, ये इसने तय किया होगा बस से। इसने क्या किया होगा, बस से तय किया होगा, ये आपका ट्रेन से तय किया था, ठीक है। और इस पूरे दूरी को तय करने में इसे कुल समय कितना लगता है, फोर आवर्स का, यानी चार घंटे का समय लगता है। तो इसको एक क्वेश्चन में लिखेंगे कैसे, चार घंटे का समय यानी समय दे रखा है, तो समय बराबर क्या होता है, समय बराबर होता है आपका दूरी बटे चाल। तो देखिए दूरी बटे चाल, तो जो आपका समय लगा है, कुछ समय लगा होगा आपका ट्रेन से और कुछ समय लगा होगा आपका बस से। तो ट्रेन से कितना समय लगा, तो ट्रेन का जब समय निकालिएगा तो दूरी कितना तय किया है, ये 60 किलोमीटर तय किया है। और इस 60 किलोमीटर के तय करने में जो समय लगा होगा यानी कि चाल चाल क्या है आपका एक्स है तो यहाँ पे एक्स से डिवाइड लगा दीजिए, यानी कि दूरी बटे चाल ये आपका समय होगा। अब कुछ दूरी जो है इसने बस से भी तय किया है तो बस से कितना दूरी तय किया है, इसने तय किया है 240 और 240 दूरी तो को तय करने में कितना का स्पीड इसने किया होगा तो वाई किलोमीटर पर स्पीड से गया होगा तो वाई किलोमीटर तो ये भी कुछ समय लिया होगा, कुछ समय ये भी लिया होगा। तो दोनों को समय को अगर जोड़ दिया जाए तो इसने कहा कि चार घंटे कुल समय लगते हैं। इसे आप मान लो इक्वेशन नंबर फ़र्स्ट, ठीक है। अब इक्वेशन नंबर सेकंड की बात करते हैं हम लोग। अब देखिए इक्वेशन सेकंड में क्या कहा है आपसे, इक्वेशन सेकंड में है आपसे कि डिस्टेंस तो अभी भी दोनों के बीच में यही है कि ए आपका यहाँ पे रहेगा और बी अभी भी यहीं पे है, दोनों के बीच में टोटल डिस्टेंस जो है अभी भी 300 किलोमीटर का ही है, ठीक है। लेकिन इस बार ही क्या कहा है, इस बार कहा है आपसे कि वह सौ किलोमीटर रेलगाड़ी से, यानी रेलगाड़ी से जो 60 किलोमीटर ज़्यादा था, अब इसने क्या किया, 100 किलोमीटर का अगर डिस्टेंस कवर करता रेलगाड़ी से, ये आपका ट्रेन है या फिर रेल, और बाकी का जो बचा तो 300 में 100 तो ट्रेन से चल गया, तो बाकी कितना बचा होगा? 200, 200 गया होगा इसने बस से, 200 गया बस से, तो इसके द्वारा जो समय लगा है ये लगा है 10 मिनट और अधिक लगा इसको, 10 मिनट और अधिक। तो पहले लगते थे 4 घंटे, अब जो है 10 मिनट और अधिक यानी कि 10 मिनट। तो अगर 4 घंटे या 10 मिनट सबको अगर मैं मिनट में घंटे में बदल दूं तो 10 मिनट में कितने घंटे होते हैं, तो 10 में अगर मैं 60 से डिवाइड कर दूंगा तो इतना घंटा हो जाएगा, इसको इम्प्लाइज कीजिएगा तो एक बटे सिक्स आएगा, यानी कि 4 प्लस में एक बटे सिक्स घंटा टोटल हुआ। इसका मतलब ये होगा कि छः चौका चौबीस और एक पच्चीस, पच्चीस बटे सिक्स आवर का टोटल समय इसको लगा है इस बार। तो यहाँ पे आप लिखते हैं सेकंड इक्वेशन के लिए किसने क्या किया कि 100 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रैवल किया है आपका रेल से, तो रेल का स्पीड क्या था एक्स, यानी दूरी बटे चाल हो गया। फिर से फिर से क्या किया, जो बाकी बचा शेष दूरी, तो 300 किलोमीटर का दूरी था जिसमें 100 तो ट्रैवल कर लिया ट्रेन से, बाकी का बचा 200, 200 किया होगा बस से, और बस का स्पीड क्या था वाई किलोमीटर पर आवर, तो यहाँ पे वाई से डिवाइड, तो ये भी हो गया दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल, यानी समय कुछ इसमें लगा और कुछ इसमें लगा, दोनों समय को मिला के कितना लगा समय, तो 10 मिनट और अधिक, इसका मतलब पच्चीस बटे छः लगा यहाँ पे, यहाँ लिखते हैं पच्चीस बटे सिक्स, ठीक है इतना। ये आपका इक्वेशन नंबर सेकेंड। आप क्या करते हैं, दोनों वेरिएबल को इक्वल करते हैं, तो यहाँ पे देखिए ये आपका यहाँ पे 60 है और यहाँ पे 100 है, तो 60 और 100 का एलसीएम होता है आपका कितना होगा, ये आपका हो जाएगा एलसीएम होता है आपका 600। तो 600 ना लेके क्या कीजिए, आप 300 ले लीजिए एलसीएम, ठीक है, नहीं तो आप 600 ले लीजिए, क्योंकि यहाँ पे 6 है, जब 6 से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपका ये 6 कैंसिल हो जाएगा, तो फ्रैक्शन पार्ट हट जाएगा। तो क्या करते हैं हम लोग कि यहाँ पे भी 600 पूरा लेते हैं, तो 600 पुराने के लिए क्या चीज़ से गुना करना पड़ेगा आपको, यहाँ पे गुना करना पड़ेगा आपको 10 से, ठीक है, तो आपका 600 आ जाएगा। और यहाँ पे 100 ऑलरेडी है, तो यहाँ पे कितना से गुना करना पड़ेगा आपको 6 से, तभी यहाँ पे 600 आ जाएगा। अब देखते हैं जब गुना कीजिएगा आप यहाँ पे तो ये आपका आ जाएगा 600 divide by x plus का, फिर जब टेन से मल्टीप्लाई कीजिएगा 240 में तो 240 पहले से है और टेन से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो एक शून्य और चिपक जाएगा इस पर डिवाइड बाई वाई और चार में दस से गुना कीजिएगा तो आपका ये चालीस। सेकेंड इक्वेशन के लिए क्या कीजिएगा, जब इसमें सिक्स से गुना कीजिएगा तो ये आपका हंड्रेड मल्टीप्लाई बाई सिक्स, ये भी आपका छः सौ हो जाएगा यहाँ पे। तो छः सौ डिवाइड में एक्स प्लस दो सौ गुने छः सौ कीजिएगा, ये आपका आ जाएगा बारह सौ बारह सौ बटे वाई और पच्चीस बटे सिक्स में जब सिक्स से गुना कीजिएगा तो ये सिक्स से एक सिक्स कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या आपके पास? सिर्फ पच्चीस। अब यहाँ पे क्या है आपका, दोनों का साइन सेम टू सेम है तो क्या करेंगे घटाने पर, यानी माइनस माइनस और ये भी आपका माइनस लिख देंगे घटाने पर। जब घटाइएगा तो ये आपका 600 बटे एक्स, छः सौ बटे एक्स कैंसिल हो जाएगा, बचेगा आपका क्या है चौबीस सौ डिवाइड में वाई और फिर से माइनस में बारह सौ डिवाइड बाई वाई और इधर आपका बचेगा चालीस माइनस में पच्चीस। इसको कैलकुलेट कीजिए तो आपके पास आएगा बारह सौ, यानी कि लिख सकते हो आप एलसीएम में आपका क्या आएगा वाई और चौबीस सौ में बारह सौ घटाइएगा तो आपके पास आएगा बारह सौ और इक्वल टू चालीस में से पच्चीस घटाइएगा तो आपके पास आएगा पंद्रह। ठीक है, अब y का जब मान निकालिएगा y equal to, तो y यहाँ पे चला जाएगा और पंद्रह नीचे आएगा, that means बारह सौ डिवाइड बाई पंद्रह, तो पंद्रह अठे ये आपका एक सौ बीस होता है और एक जीरो की यहाँ पे चिपक जाएगा, यानी कि अस्सी आया। अब y का मान इक्वेशन वन में डाल दीजिए, y का मान क्या कीजिए इक्वेशन नंबर फर्स्ट में डाल देते हैं। तो y का मान जब इक्वेशन नंबर फर्स्ट में डालिएगा तो इक्वेशन नंबर फर्स्ट आपको क्या दे रखा है, यहाँ दे रखा है आपका सिक्सटी, लिखते हैं समीकरण एक से। समीकरण एक में क्या है आपका sixty divide by x plus में दो सौ चालीस डिवाइड बाई वाई और इक्वल टू फोर। हमें x का मान क्या आया, हमें x का मान आया एट्टी, तो यहाँ पे एट्टी पुट कर देंगे, सॉरी x का नहीं y का मान आया एट्टी, तो सिक्सटी बटे x plus में दो सौ चालीस बटे में एट्टी इक्वल टू फोर यहाँ पे आएगा। अब ये एक शून्य से एक शून्य कैंसिल, आठ थ्री चौबीस यानी तीन आया यहाँ पे। अब ये sixty divide by x equal to four और ये जो प्लस का थ्री है इधर आएगा तो आपका माइनस का थ्री हो जाएगा, यानी sixty divide by x equal to चार में से तीन गया एक बचेगा। That means अगर x का मान निकालो तो आपको आएगा सिक्सटी। तो y का मान कितना आ गया एट्टी, और y को हम लोग क्या माने थे, हम लोग माने थे यहाँ पे y को माने थे हम लोग बस की चाल, तो y का मान कितना है एट्टी, that means बस की चाल जो है आपका अस्सी किलोमीटर पर आवर है, और x का मान आया सिक्सटी, यानी कि रेलगाड़ी की चाल कितनी हो गई ये साठ किलोमीटर पर आवर हो गया, और यही आपका आंसर हुआ। और इसी क्वेश्चन के साथ हमारा आज का जो वीडियो लेक्चर है यहीं पे समाप्त होता है और ये चैप्टर भी फिनिश हो गया। नेक्स्ट चैप्टर जो आपका मिसलेनियस टाइप है उसे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए बने रहे। Thanks, धन्यवाद।